3 best and worst things about overhead private colleges Number 1, very easy to get admission as compared to IITs, NITs, Rapper ITs and BITs be exceptional Number 2, infrastructure काफी तगड़ा मिलता है अगर आपकी government colleges से भी compare करोगे तो भाइसाब बहुत बड़े-बड़े campuses होते है private college के 200-1, 400-1, 600-1 तक के campuses आपको मिल रहे होते है जिससे admission में आधा काम तो ऐसी हो जाता है Number 3, diversity and exposure हाँ, private colleges में काफी अलग अलग जग़ा के लोग आपको देखने को मिलते है exposure भी काफी तगड़ा मिलता है worst things की बात करें Number 1, placements काफी overhead मिलेंगे website पे 1 करोड, 5 करोड, 200 करोड सारी हवा वाली बाते होते हैं Median or average packages के बारे में बहुत कम बात के जाता है कितने बच्चे graduate हो रहे हैं, कितने प्लेस हो रहे हैं बहुत कम बताया जाता है Number 2, fees काफी सादा देखने को मिल रही है 25, 20, 15, 15 ये piece है and average की बात करें, 4-6 लाग हमें देखने को मिलता है overall ROI बहुत कम है Number 3, very high student है भाई साब, 1000 हो में बच्चे हैं, गमेरो साइंस की बात करें 4000, 5000, 6000, 6000 तक बच्चे ले रहे हैं private colleges क्या मतलब Microsoft आके एक बच्चे को लेके जाती है ये थी तीन best and worst things अगर आप जे की प्रेप कर रहे हो, थोड़े और अच्छे से मेनद कर लो ये सब तो चलता रहेगा, ऐसे शौट वीडियो के लिए सबस्क्राइब रहे